बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी बदल देने वाली ROHANI DASTAK।
freemasonry मुख्य रूप से एक आत्म सुधार स्वैच्छिक संघ है जो तीन दीक्षा समारोहों के माध्यम से नैतिक, बौद्धिक और आध्यात्मिक पाठ पढ़ाता है। freemasonry की तीन डिग्रियां एक शिल्पकार की प्रगति के आधार पर तैयार की जाती हैं, अप्रेंटिस, फेलोक्राफ्ट और मास्टर मेसन। freemason दुनिया का सबसे पुराना भाईचारा संगठन है। ये समूह यूरोप में मध्य युग के दौरान कुशल बिल्डरों के एक संघ के रूप में शुरू हुआ था। कैथेड्रल भवन के पतन के साथ समाज का ध्यान स्थानांतरित हो गया। आज freemason एक सामाजिक और परोपकारी संगठन है जिसका उद्देश्य अपने सदस्यों को अधिक सदाचारी और सामाजिक रूप से उन्मुख जीवन जीना है। 18वीं सदी के यूरोप में freemasonry और राजनीति। ज्ञानोदय में स्थापित संगठन अभी भी मूल मूल्यों, धार्मिक सहिष्णुता, ज्ञान की प्यास, सामाजिकता को व्यक्त करता है। freemason के इतिहासकार और बोर्डो विश्वविद्यालय में प्रोफेसर सेसिल रेवाउगर कहते हैं, हालांकि यह एक गुप्त समाज नहीं है, लेकिन इसके पास गुप्त पासवर्ड और अनुष्ठान हैं जो मध्ययुगीन गिल्ड से उत्पन्न हुए हैं। मूल गिल्ड में तीन चरण थे, अप्रेंटिस, फेलोक्राफ्ट और मास्टर मेसन, जो एक साइट पर काम करने वाले सभी लोगों की देखरेख करते थे। आज ये डिग्रियां अधिक दार्शनिक हैं। freemason सैकड़ों वर्षों से रहस्यमय बने रहने में कामयाब रहे हैं, लेकिन इस गुप्त संगठन की वास्तविक पृष्ठभूमि क्या है? freemason, जो अपने सफेद एप्रन, रहस्यमय प्रतीकों और गुप्त हाथ मिलाने के लिए लोकप्रिय हैं, दुनिया के सबसे पुराने भाईचारे वाले संगठन के सदस्य हैं। अपनी लंबी उम्र के बावजूद freemasonry कभी-कभी छोटे राजमिस्त्री के नाम से भी जाना जाता है, लंबे समय से रहस्य में डूबा हुआ है। बाहरी पर्यवेक्षकों को संगठन के रीति रिवाज और प्रथाएं पंथ सदृश, पारिवारिक और गुप्त, यहाँ तक कि भयावह भी लग सकती हैं। टाइम के अनुसार इनमें से कुछ freemason द्वारा संगठन के रीति रिवाजों के बारे में बाहरी लोगों से बात करने में अक्सर जानबूझकर की जाने वाली अनिच्छा से उपजा है। लेकिन यह आंशिक रूप से कई लोकप्रिय फिल्मों और किताबों का भी परिणाम है, जैसे डैन ब्राउन की the Da Vinci Code, Doubleday 2003, जिन्होंने गलत धारणाओं को बढ़ावा दिया है या आदेश को अप्रिय रोशनी में चित्रित किया है। हालांकि वास्तव में freemasonry एक लंबा और जटिल इतिहास वाला एक विश्वव्यापी संगठन है। इसके सदस्यों में राजनेता, इंजीनियर, वैज्ञानिक, सशस्त्र बल अधिकारी, लेखक, आविष्कारक और दार्शनिक शामिल हैं। इनमें से कई सदस्यों ने क्रांतियों, युद्धों और बौद्धिक आंदोलनों जैसी विश्व घटनाओं में प्रमुख भूमिकाएं निभाई हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि freemasonry पूरी तरह से धर्मनिरपेक्ष है और धार्मिक पहलुओं से रहित है। जेकब ने कहा, इसके सदस्यों को सर्वोच्च सत्ता में विश्वास करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है, जिसे मेसनरी की भाषा में ब्रह्मांड के महान वास्तुकार के रूप में जाना जाता है। संबंधित ईसाई धर्म में इतने सारे संप्रदाय क्यों हैं? जेकब के अनुसार ये भव्य वास्तुकार ईसाई धर्म द्वारा परिकल्पित एक व्यक्तिगत ईश्वर के बजाय एक ईश्वरादि निर्माता के बराबर है।
देववाद की अवधारणा, जिसकी उत्पत्ति सत्रहवीं शताब्दी के ज्ञानोदय में हुई, इस विचार को बढ़ावा देती है कि सर्वोच्च सत्ता परम घड़ी बनाने वाले की तरह है, एक देवता जिसने ब्रह्मांड का निर्माण किया लेकिन इसकी रचनाओं के जीवन में सक्रिय भूमिका नहीं निभाता है। आचार संहिता सदस्यों के व्यवहार का भी मार्गदर्शन करती है। ये कोड कई दस्तावेजों से लिया गया है, जिनमें से सबसे प्रसिद्ध दस्तावेजों की एक श्रृंखला है जिसे पुराने आरोप या संविधान के रूप में जाना जाता है। इन दस्तावेजों में से एक, जिसे रेगियस पोएम या हॉलीवेल पांडुलिपि के नाम से जाना जाता है, चौदहवीं सदी के उत्तरार्ध या पंद्रहवीं सदी की शुरुआत के आसपास का है और कथित तौर पर पीटर स्टोन्स रिव्यू के अनुसार चिनाई का उल्लेख करने वाला सबसे पुराना दस्तावेज है। freemasonry freemason द्वारा लिखित एक ऑनलाइन पत्रिका है। हॉलीवेल पांडुलिपि पद्य में लिखी गई है और कथित तौर पर चिनाई के इतिहास का पता लगाने के अलावा ये राजमिस्त्री के लिए सही नैतिक व्यवहार भी निर्धारित करती है। उदाहरण के लिए, ये सदस्यों से दृढ़, भरोसेमंद और सच्चा होने और रिश्वत न लेने या चोरों को पनाह देने का आग्रह करता है। जबकि कई freemason ईसाई हैं, freemasonry और ईसाई धर्म के बीच एक जटिल, अक्सर विभाजनकारी संबंध रहा है। पॉलीन चकमाकियन के अनुसार कुछ रूढ़िवादी ईसाइयों ने freemasonry के देववाद और इसके बुतपरस्ती और जादू टोने से अक्सर कथित संबंधों के मुद्दे को उठाया है, लेकिन कैथोलिक चर्च इसके सबसे कठोर आलोचकों में से एक रहा है। जेकब ने लिखा, 1738 में एक पोप डिक्री ने कैथोलिकों को freemason बनने से प्रतिबंधित कर दिया। वेटिकन के अनुसार आज भी freemasonry पर पोप का प्रतिबंध लागू है। चर्च ने freemasonry को चर्च के सिद्धांत के साथ असंगत घोषित किया है। freemasonry की उत्पत्ति अस्पष्ट है और यह विषय मिथक और अटकलों से भरा हुआ है। अधिक काल्पनिक दावों में से एक ये है कि जेकब के अनुसार freemason यरूशलेम में सोलोमन के मंदिर, जिसे प्रथम मंदिर के रूप में भी जाना जाता है, के निर्माताओं के वंशज हैं। अन्य लोगों ने तर्क दिया है कि स्काई हिस्ट्री के अनुसार freemason की शुरुआत नाइट्स टेम्पलर्स की एक शाखा के रूप में हुई थी, जो मध्ययुगीन काल का एक कैथोलिक सैन्य आदेश था। प्रसिद्ध अमेरिकी क्रांतिकारी थॉमस पेन ने प्राचीन मिस्रवासियों और सेल्टिक ड्रूड्स में इस आदेश की उत्पत्ति का पता लगाने का प्रयास किया। जेकब ने लिखा, एक लंबे समय से अफवाह भी रही है कि freemason जर्मनी में शुरू हुई 18वीं सदी की गुप्त सोसाइटी इल्यूमिनाती के समान है। इनमें से अधिकांश सिद्धांतों को खारिज कर दिया गया है, हालांकि कुछ लोग उन पर विश्वास करना जारी रखते हैं। जेकब ने लाइव साइंस को बताया, freemasonry की उत्पत्ति मध्ययुगीन यूरोप के स्टोनमेसन गिल्ड में हुई है। ये गिल्ड विशेष रूप से चौदहवीं शताब्दी के दौरान सक्रिय थे, यूरोप में कुछ बेहतरीन वास्तुकला के निर्माण के लिए जिम्मेदार थे, जैसे पेरिस में नॉट्रे डेम के अलंकृत गोथिक कैथेड्रल और लंदन में वेस्टमिंस्टर एबे। उस समय के कई कारीगर शिल्प संघों की तरह इसके सदस्य ईर्ष्यापूर्वक अपने रहस्यों की रक्षा करते थे और इस बारे में चयनात्मक थे कि वे प्रशिक्षुओं के रूप में किसे चुनते हैं।
नए सदस्यों को दीक्षा देने के लिए लंबी अवधि के प्रशिक्षण की आवश्यकता होती थी, जिसके दौरान उन्होंने शिल्प सीखा और अक्सर उन्हें उन्नत गणित और वास्तुकला सिखाई जाती थी। जेकब ने कहा कि उनके कौशल की इतनी अधिक मांग थी कि राजाओं या उच्च पदस्थ चर्च अधिकारियों द्वारा अक्सर अनुभवी freemason की तलाश की जाती थी। उन्होंने कहा कि गिल्ड ने सदस्यों को न केवल वेतन सुरक्षा और किए गए कार्य पर गुणवत्ता नियंत्रण प्रदान किया, बल्कि महत्वपूर्ण सामाजिक संबंध भी प्रदान किए। सदस्य लॉज में एकत्र हुए, जो मुख्यालय और केंद्र बिंदु के रूप में कार्य करता था, जहां राजमिस्त्री मेलजोल करते थे, भोजन करते थे और दिन की घटनाओं और मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एकत्र होते थे।